ओम सभी को सादर नमस्ते। आपने टीवी में या कथा पंडालों में कई सारे संतों के, पंडितों के प्रवचन में कई बार सुना होगा कि आप गलत करोगे तो नरक में सड़ोगे और आप कुछ अच्छा करोगे तो आपको स्वर्ग मिलेगा। नरक में भी जगह नहीं मिलेगी तुमको यदि ऐसा कर्म करते हैं तो। ये बातें आपने खूब सुनी होंगी। कई सारे लोग कहते हैं कि जैसे श्रीमद् भगवत गीता का एक श्लोक है, हतो वा प्राप्यसी स्वर्गम जित्वा, उसको उद्धृत करते हुए कहते हैं कि देखो भगवान श्री कृष्ण जैसे लोग भी इतने बुद्धिमान होकर के नरक और स्वर्ग की बात करते हैं, स्वर्ग का प्रलोभन देते हैं, नरकों का भय दिखाते हैं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं ना कि यदि आप रणभूमि में विजय प्राप्त कर लेते हैं तो आप साम्राज्य सुख का भोग करेंगे, यदि आप मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं तो आप स्वर्ग के सुख का भोग करेंगे। तो दोनों हाथ में लड्डू है। तो वास्तव में स्वर्ग नरक होता है, नहीं होता है, कैसा होता है, किसे स्वर्ग नरक कहते हैं, हम इस पर थोड़ा सा विचार करते हैं। आपने कई सारे नरकों का वर्णन भी सुना होगा। श्रीमद् भागवत महापुराण में भी तामिस्र अंधतामिस्र नाम के नरकों का वर्णन मिलता है। तो जब कोई व्यक्ति पराई स्त्री पर कुदृष्टि डालता है तो उसके फलस्वरूप उसको तामिस्र नरक में भेजा जाता है यातना सहने के लिए। ऐसे ही अंधतामिस्र वो उससे भी ज़्यादा खतरनाक है। विष्णु पुराण में भी 28 प्रकार के नरकों का वर्णन मिलता है, जिसमें जैसे रौरव है, सूकर है, रोध है, ताल है, महाज्वाल है, तप्त कुंभ है, लवण है, दारुण है, वैतरणी है, कृमिश है, कृमि भोजन है, असिपत्रवन है, कृष्ण है, लालाभक्ष है, अधसिरा है, वह्नि ज्वाल है, कालसूत्र है, तमस है, अप्रतिष्ठ है, अप्रचि है, कई प्रकार के नरक हैं वहाँ पर। तो इन सब का अपना अपना एक वर्ग है, वहाँ पर कैसे कैसे दंड दिए जाते हैं उस सब का विस्तार से वर्णन मिलेगा। तो विष्णु पुराण में नरक और स्वर्ग का निरूपण श्री पराशर जी करते हुए कहते हैं कि मनः प्रीतिकरः स्वर्गो नरकस्तद विपर्ययः, नरक स्वर्ग संजय वै पाप पुण्य द्विजोत्तम। अर्थात जो आपके मन को प्रीतिकर लगता है, अच्छा लगता है, मनोनुकूल है, वो स्वर्ग है, और इसके जो विपरीत है वो नरक है। तो विपरीत क्या है? मन को जो विपरीत लगता है, जिससे हमें दुख उत्पन्न होता है, वो नरक है। सुख बराबर स्वर्ग और दुख बराबर नरक। तो दुख को ही नरक कहते हैं और सुख को ही स्वर्ग कहते हैं, ये दोनों उसी के पर्यायवाची हैं, इसके अतिरिक्त तो और कुछ नहीं है। ये जो स्वर्ग और नरक की जो अवधारणा है वो हमारे मन की स्थिति है, ये कोई विशेष स्थान नहीं है। जिन विशेष स्थान की हम बात भी करते हैं कि वहाँ जाओगे, उस नरक में जाओगे, उसमें जाओगे, वहाँ पर भी आपको प्रतिकूल होगा, फिर आपको दुख होगा, इसीलिए वो नरक है।
तो दुख तो सबको होता है, तो जो दुख होता है वही तो नरक होता है। तो नरक और स्वर्ग तो होते ही हैं, इसमें तो कोई संशय नहीं है। यानी कि आप पुण्य कर रहे हैं तो स्वर्ग है। पुण्य क्या है? अच्छे कर्म। अच्छे कर्म का फल क्या है? सुख, और सुख बराबर स्वर्ग है। तो अच्छे जो कर्म करते हैं हम, जिससे दूसरों का और अपना हित होता है, वो स्वर्ग की प्राप्ति करता कराता है, सुख की प्राप्ति कराता है। इसीलिए हम अच्छे कर्म करते हैं। और ये हम सब मानते हैं, अच्छे कर्म करोगे तो अच्छा पाओगे। व्यवहार में भी हमें देखने को मिलता है। आप किसी को गाली देंगे तो बदले में आपको गाली मिलेगी, आप किसी को नमस्ते करेंगे तो वो आपको नमस्ते कर लेगा। और यदि आप गलत करते हैं, गलत कर्म करते हैं, गलत कर्म का परिणाम दुख है, तो दुख ही तो नरक है। और उसके लिए आपको किसी विशेष स्थान पर जाने की आवश्यकता नहीं है। आप जहाँ पर रह रहे हैं वहाँ पर भी यदि आप दुखी हैं इसी जीवन में, तो यहीं पर तो नरक है। स्वामी दयानंद जी भी यही बात करते हैं कि जिस सुख विशेष को ही स्वर्ग कहा जाता है, दुख विशेष को नरक कहा जाता है। तो हमारे मन की स्थिति है, मैं सुखी हूँ इस समय तो स्वर्ग में हूँ, मैं दुखी हूँ तो नरक में हूँ। और आप गलत करेंगे तो आपको इस जीवन में दुख मिलेगा, अगला जन्म आपको जहाँ भी मिलता है वहाँ पर भी आपको दुख मिलेगा, सुख मिलेगा कर्म के अनुसार। वैसे तो परमात्मा की बनाई हुई सृष्टि जो है वो इतनी विराट है कि वो हमारी छोटी सी बुद्धि में समाहित नहीं हो सकती है। तो ऐसे भी कुछ लोग हो सकते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा अंधकार है, बहुत ज़्यादा दुख है। हो सकता है कुछ अच्छे लोग भी हों जिसे हम स्वर्ग कह रहे हैं। वस्तुतः तो मन की स्थिति स्वर्ग और नरक है, लेकिन मन की स्थिति हमारे बाह्य वातावरण से भी बनती है। अब मुझे कीड़े खाएंगे तो मुझे सुख थोड़े ही प्राप्त होगा, दुख ही प्राप्त होगा। तो वहाँ पर कुछ ऐसी व्यवस्थाएं हैं जहाँ पर हमें दुख ही दुख प्राप्त होता है, इसीलिए उसको नरक कह दिया जाता है। तो कोई ऐसा स्थान हो सकता है, क्योंकि परमात्मा कुछ भी करता है वो बिना प्रयोजन के नहीं करता है। अब केवल पृथ्वी वासियों के लिए ही ये इतने विराट संसार का सृजन किया है परमात्मा ने, ऐसा तो नहीं है। हमारे जैसे लोग अन्य किसी भी पृथ्वी पर होंगे तो वो हमसे अच्छे भी हो सकते हैं, बुरे भी हो सकते हैं। हो सकता है ये पृथ्वी अन्य पृथ्वियों का, अन्य ग्रहों का नरक हो, जहाँ पर इतना सारा दुख मकड़ जाल है। हो सकता है कि हमारी ये पृथ्वी है, इससे भी ज़्यादा बुरे कोई लोक लोकांतर हो, वहाँ पर बहुत तमस हो, अंधकार हो, वो भी हो सकता है। तो इतने बड़े विराट संसार में हम कह नहीं सकते अभी हमने कितना जान लिया है, संसार को अभी हम कितना समझ पाए हैं। और जो कीड़े खाने वाली जो बात की जाती है कि या पकौड़े की तरह तले जाते हैं, जो दुख का वर्णन है, वो भोग भी हम इस जीवन में कर लेते हैं।
जब हम सोते हैं तो स्वप्न में हमारी छाती पर सांप आकर के बैठ जाता है और वो हमको डस रहा होता है, निगल रहा होता है अजगर, और हम फड़फड़ा रहे होते हैं। तो वो जो अनुभव है हमें, क्या वो उस समय झूठा होता है अनुभव? उस समय उसको हम ही अनुभव कर रहे होते हैं। उस स्वप्न का जो दृष्टा होता है वो कौन है? जीव ही तो है। तो जो बुरे बुरे कर्म, बुरे बुरे स्वप्न आ रहे हैं, जैसे कि मैं समुद्र में गिर जा रहा हूँ, वहाँ पर मगरमच्छ ऐसे हाथ मुंह फैला करके बैठा हुआ है, है ना, और कभी बाइक से गिर जाते हैं, कभी हवाई जहाज़ से गिर जाते हैं, और कभी भूत पिशाच हमको खींच रहे होते हैं, कभी बिच्छू हमारे शरीर पर दौड़ रहे होते हैं, कभी कोई पैर पकड़ लेता है, भागा ही नहीं जाता हमसे, सुनामी आ रही होती है, कुछ भी होता रहता है स्वप्न में और हम उसको अनुभव कर पा रहे हैं, तो वो हमको उससे दुख होता है या सुख होता है? तो जो भयंकर जो स्वप्न हम देख रहे हैं वो उस समय का यथार्थ होता है। जब हम जाग जाते हैं तब पता चलता है अरे ये तो ऐसे ही था। जबकि बहुत ज़्यादा भयानक हम दृश्य देख लेते हैं स्वप्न में तो उसके बाद भी हमें निद्रा नहीं आती है। यदि एकांत में शयन कर रहे हैं तब भी हमें बहुत भय लगता है उससे। तो वो जो भोगा हमने दुख, वो किस कारण से भोगा? गलत कर्म के कारण से। इतने अच्छे हमारे कर्म हैं नहीं कि हमें अच्छे स्वप्न आए। गंदे गंदे स्वप्न हम सबको आते हैं, लेकिन अच्छे, जैसे कि आप हवन कर रहे हैं, साधुओं का सत्संग सुन रहे हैं, कभी ऐसा हुआ है स्वप्न में कि आप किसी वन में भटक रहे हैं, सत्य की खोज में आपको कोई गुरु मिल गया, उन्होंने बहुत अमृत वचन आपसे कहे? बिल्कुल नहीं देखा होगा। आपने कभी भगवान श्री कृष्ण को नहीं देखा होगा गाय चराते हुए, बांसुरी बजाते हुए। भगवान राम को कभी नहीं देखा होगा आपने धनुष बाण चलाते हुए, वनवास काटते हुए, कभी स्वप्न में देखा है? नहीं देखा होगा। इतने अच्छे कर्म ही नहीं हैं हमारे कि हमें अच्छे स्वप्न आ सकें। तो वो नरक की कैसी यातना नहीं सहते क्या हम स्वप्न में? तो जिस प्रकार का वर्णन मिलता है वो तो हम व्यवहारिक रूप में हम देख ही रहे हैं, तो ये तो नरक ही है ना। और जिसको भयानक स्वप्न आते हैं ना, तो वो जैसे ही रात्रि होती है वो पहले ही डरना शुरू कर देता है कि अब आज की रात कैसे कटेगी, आज की रात। सो नहीं पाते हैं, बैठ करके आंख खोल करके ही रात्रि निकल जाती है, सो नहीं पाते क्योंकि पता है सोते ही भूत दिखेंगे। तो ये जो नरक की यातना नहीं है क्या? और नरक का जो वर्णन है वो एक प्रतीकात्मक भी हो सकता है, क्योंकि आप गलत करोगे उसका कैसा परिणाम होगा इसकी कल्पना हर कोई नहीं कर सकता, इसलिए उसकी एक इमेज बना दी है कि ऐसे ऐसे सांप, ऐसे ऐसे अजगर, ऐसे ऐसे बिच्छू आपको परेशान करेंगे, तो आप उसके कारण से आप गलत ना करो। तो ये अर्थवाद के रूप में भी हो सकता है, अतिशयोक्ति भी हो सकती है। तो प्रतीक को हम बहुत जल्दी याद रख लेते हैं कि भाई ऐसा हो सकता है। बाकी कल्पनाएं करोगे तो हर कोई व्यक्ति कल्पना नहीं कर सकता वैसी, तो बहुत ज़्यादा दारुण दिखा देते हैं, बहुत नारकीय यातनाओं का वर्णन, सचित्र वर्णन होता है हमारे सामने, तो वो ये तो बहुत खतरनाक है, तो हम गलत कर, कर्म करने से बचते हैं। तो ये भी हो सकता है। नरक ऐसे ही नहीं होते हैं कि जहाँ पर बदबूदार जगह है और वहाँ पर आपको करंट लगाया जा रहा है, वो ये नहीं है।
अच्छे चमकते हुए नरक भी होते हैं। आप किसी ऑफिस में काम कर रहे हैं और आपका बॉस आपको प्रताड़ित कर रहा है, आपका शोषण कर रहा है, तो आप बहुत भयभीत हैं, बहुत दुखी हैं उस बात से कि यहाँ से कैसे मुक्ति हो। अभी एक लड़की ने आत्महत्या करी थी बॉस के कारण से, तो वहाँ पर चम-, चमकते हुए शीशे लगे हुए हैं, चमकती हुई लाइट लगी है, लाइट जगमग जगमग हो रही है, आपकी चेहरे के सामने बिल्कुल एसी लगा हुआ है जो ठंडी ठंडी हवा दे रहा है, नीचे बढ़िया टाइल्स लगी हुई हैं, आपके सामने कंप्यूटर रखा हुआ है, सब कुछ अच्छा अच्छा है, आपने परफ्यूम लगा रखा है, खुशबू आ रही है, सब कुछ हो रहा है वहाँ पर, लेकिन मन में जो दुखी हो ना, वही नरक है। अब जगह तो अच्छी है, देख करके कहा जाए कि नरक तो बहुत बेकार जगह, जगह तो अच्छी है, तो मन की स्थिति नरक है ना, तो चमचमाते हुए नरक भी हो सकते हैं, वीआईपी नरक भी हो सकते हैं और होते हैं। अब एक महिला दिल्ली में मुझे मिली, उन्होंने कहा मेरे घुटनों में दर्द है, एक फ्लैट में रहती थी। मैंने कहा थोड़ी बहुत धूप लो, कुछ शायद काम करे, कब से नहीं लिए धूप? तो बोल रहे मुझे 25 साल हो गए, क्योंकि फ्लैट में धूप आती नहीं है और हम फ्लैट से बाहर जाते नहीं हैं। तो न तो उनको शुद्ध हवा मिल रही है, न भगवान सूर्य नारायण का उनको तेज मिल रहा, प्रकाश मिल रहा, उधर से जो भी शक्ति मिल सकती थी वो भी नहीं मिल रही है। तो ये नरक नहीं है तो क्या है ये? कोई ऐसी गलियों में रह रहा है जहाँ पर दुर्गंध ही दुर्गंध है, मांस खाया जा रहा है, तो वो क्या है? वो नरक नहीं है तो क्या है? तो नरक और स्वर्ग की जो अवधारणा है वो मूलतः सुख और दुख को लेकर के है। प्रतीकात्मक रूप से कुछ बातें कह दी गई हैं जिससे हम समझ सकें कि ऐसा भी दुख हो सकता है, और यथार्थ में भी वे लोक लोकांतर कहीं होंगे तो होंगे, क्योंकि हमने अभी तक कुछ नहीं जाना है, प्रकृति में कुछ नहीं समझा है। तो मुझे लगता है कि कुछ समझ में आया होगा। तो जब भी हम दुखी हैं तो समझ जाइए आप नरक में पड़े हैं, और जब भी आप सुखी हैं तब समझ जाइए कि आप स्वर्ग में पड़े हैं, आनंद भोग रहे हैं स्वर्ग का। तो इस समय मैं स्वर्ग में हूँ, आप कहाँ हैं? आप अपने आप को देखिए। धन्यवाद।